आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ kathal ki sabji बनाने की रेसिपी। बहुत ही Tasty बनता है और इसे ईज़िली बना सकते हैं आप। तो फिर स्वागत है आपका tastes with suman में। चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। यहाँ मैंने लिया है 4 प्याज, 3 टमाटर, थोड़ी सी अदरक, 8 से 10 लहसुन की कलियाँ, थोड़ा सा फ्रेश धनिया पत्ता ले लेंगे, 3 से 4 हरी मिर्च, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, मीट मसाला पाउडर, हल्दी पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर कलर के लिए। 2 मीट का मसाला लिया है मैंने यहाँ, दोनों ही अलग कंपनी के हैं। 500 ग्राम kathal लिया है जिसे jackfruit भी कहते हैं। खड़े मसालों में मैंने यहाँ लिया है 2 लाल मिर्च, 2 तेज़पत्ता, 1 जावित्री, थोड़ा सा जायफल लिया है, 1 बड़ी इलायची, 1 इंच दालचीनी का टुकड़ा, 3 से 4 लौंग, 4 से 5 छोटी इलायची और थोड़ा सा काली मिर्च लिया है। सबसे पहले kathal को वॉश कर लेते हैं अच्छे से। वॉश कर लिया है। अब लेंगे हाथ में थोड़ा सा तेल और इसे अपनी हथेलियों पर लगा ले। नाइफ़ पर भी तेल को लगा ले। तेल लगाने से kathal की चिपचिपाहट कम हो जाती है और ये ईज़िली कट भी हो जाता है। kathal को मैंने ट्रायंगुलर पीसेस में कट कर लिया है। अभी सारे kathal के ऊपर का थोड़ा सा पार्ट रिमूव कर देंगे। अगर जो भी थोड़े बड़े पीसेस आपको लग रहे हैं तो उसे बीच से ऐसे कट कर दे। kathal में बीज अगर आपको पसंद नहीं तो इसे हटा दे। इस तरह से ईज़िली बाहर निकल आएंगे। तो सारे kathal तैयार हो गए हैं। अब एक प्रेशर कुकर लेंगे और उसमें 1 गिलास पानी डाल देंगे। जैसे ही पानी हल्का उबलने लग जाए तब उसमें हम डाल देंगे kathal. उसके बाद इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच नमक और 1/4 चम्मच हल्दी। अब ढक्कन को बंद कर दे और इसे मीडियम फ्लेम पर एक सीटी आने तक पका लेंगे। जब तक kathal पक रहा है हम सब्जी की तैयारी कर लेते हैं। ये ले लिया मैंने प्याज और इसको लंबे स्लाइसेस में कट कर लेंगे इस तरह से। टमाटर को भी ऐसे रफली कट कर लेंगे।
विसल लग गई है तो अब गैस को कर दे बंद और जब प्रेशर कुकर नॉर्मल हो जाए तब हम ढक्कन खोलेंगे। ये देखिए kathal कितने सॉफ्ट हो गए हैं। अब इन्हें बाहर निकाल देंगे। तो अब चलते हैं kathal को फ्राई करने। इसके लिए कढ़ाई में मैं 2 बड़े चम्मच सरसों का तेल डाल रही हूँ। तेल को स्प्रेड कर ले चारों तरफ और तेल जैसे ही गर्म हो जाता है इसमें डाल दे सारे kathal. इन्हें फ्राई करने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। इसे लगातार चलाते हुए भून ले। 3 से 4 मिनट के लिए kathal को मीडियम हाई फ्लेम पर पका लेंगे। 3 से 4 मिनट बाद आप देखेंगे कि kathal का कलर थोड़ा गोल्डन ब्राउन हो गया है इस तरह से, यानी कि kathal अच्छे से पक गया है। अब सारे kathal को निकाल लेंगे बॉल में। फिर लेंगे एक ग्राइंडर, उसमें कटा हुआ प्याज, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को 2 हिस्सों में काट कर डाल देंगे। और ये बना लिया हमने प्याज का पेस्ट। अब फाइनल चलते हैं इसकी सब्जी बनाने। कुकर में थोड़ा सा तेल डाल दिया है। तेल के थोड़े गर्म हो जाने के बाद फिर उसमें डालेंगे 1 चुटकी हींग, जीरा, 2 तेज़ पत्ते और फिर ऐड कर दे सारे खड़े मसाले। उसके बाद डाल दे लहसुन, फिर प्याज। प्याज को लाइट पिंक होने तक भून लेंगे। अब डाल देंगे इसमें पेस्ट और इसे भी 3 से 4 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। अब बारी है मसालों की। तो 1 छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1.5 चम्मच धनिया पाउडर और 1 चम्मच मीट मसाला पाउडर डाल दिया है मैंने। अब इन्हें अच्छी तरह से मसालों को प्याज के साथ मिला देंगे। उसके बाद स्वाद अनुसार नमक ऐड कर दे। ध्यान रखिए कि नमक हमने पहले भी ऐड किया है तो थोड़ा सा ही डालें। मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों को अच्छे से।
अब यहाँ मैं दूसरे कंपनी का मीट मसाला यूज़ कर रही हूँ, 1 चम्मच। दोनों ही मसालों का बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। मसाला मिक्स हो जाने के बाद टमाटर की प्यूरी ऐड कर देंगे और इसे मसालों के साथ भून लेंगे। अब इसमें बिल्कुल ही ज़रा सा पानी डाल देंगे ताकि मसाले नीचे जले नहीं और अच्छे से भुन सके। अब इसे ढककर लो फ्लेम पर 8 से 10 मिनट के लिए पकने देंगे। 10 मिनट बाद आप देखेंगे कि प्याज, लहसुन, मसाले सब कुछ अच्छे से भुन गए हैं। अब इसके टेस्ट को डबल करने के लिए 1 चम्मच देसी घी ऐड करूँगी मैं यहाँ। इसे भी मिक्स कर ले। ये देखिए, अब जब मसाला भुन गया है तो हम इसमें ऐड कर देंगे फ्राई किए हुए kathal. kathal को अच्छे से मिला देंगे मसाले के साथ और इसे 1 से 2 मिनट के लिए मसाले के साथ भून लेंगे। अब इसमें डाल देंगे पानी। पानी उतना ही डालें जितना आपको ग्रेवी चाहिए। इसे स्टर कर लेंगे। आखिर में अब इसके ऊपर बारीक चॉप किया हुआ धनिया गार्निश कर देंगे। इसे हल्का मिलाकर और अब 5 से 7 मिनट के लिए पकने दें लो फ्लेम पर। तो ये देखिए, तैयार है हमारी टेस्टी kathal ki sabji. कितनी बढ़िया ग्रेवी बनी है, बहुत ही टेस्टी बनी है ये सब्जी। तो आप इस तरीके से बहुत ही इजीली kathal ki sabji बना सकते हैं। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको कैसा लगा। वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।